नमस्कार। झारखंड राष्ट्रीय साधन सह मेधा छात्रवृत्ति अर्थात NMMS परीक्षा जो 2020-21 का है, इसके मैथ्स का सॉल्व पेपर का PART-1 वीडियो में प्रस्तुत कर रहा हूँ। आ, कुल 20 प्रश्न दिए गए थे, इसमें से पहले 10 प्रश्न मैं अभी PART-1 में हल कर रहा हूं। अगला जो 10 प्रश्न होगा वो PART-1 वीडियो में, अ, सॉरी, PART-2 वीडियो में हल किया जाएगा। आ, तो आइए देखते हैं प्रश्नों को। प्रश्न संख्या 71, यही क्रम दिया गया है उस प्रश्न पत्र में। 2/7 का कितना प्रतिशत 1/35 है? तो आइए इसे हल करते हैं। आ, ये हम मान लेते हैं कितना, आ, प्रतिशत जो लिख रहा है इसे हम x मान लेते हैं। तो 2/7 का x प्रतिशत बराबर 1/35 या 2/7 गुना x बटा सौ बराबर 1/35 या x इधर रह गया और ये 2/7 को हम इधर ला रहे हैं दाहिनी ओर, तो ये 7/2 हो जाएगा और ये 100 ऊपर अंश में आ जाएगा। तो हम इसको काटते हैं 7 से, सात पचे पैंतीस, 5 से फिर ये कटेगा 20 बार में, फिर ये 2 से 20 को काटेंगे 10 बार में, तो अर्थात हमारा उत्तर आ गया 10%। ये हमारा ऑप्शन नंबर 2 है। प्रश्न संख्या 72, यदि 5 to the power two x plus one divided by twenty five equal to one twenty five, तब x का मान क्या है? यहाँ पर x है, इसका मान निकालना है। आइए इसे हल करते हैं। आ, 5 to the power two x plus one, divided by five equal to one twenty five, एक सौ पच्चीस, या five two x plus one, divided, sorry यहाँ पर 25 था, हमने 5 लिख दिया, तो ये 25 को हम 5 स्क्वायर लिख सकते हैं और 125 को 5 का क्यूब या 5 का घन।
आ, हम लोग जानते हैं कि जब आधार एक ही हो तो ये भाग की स्थिति में घात या घातांक को हम घटाते हैं। तो ये इस तरह से हो जाएगा, इसका घात है टू एक्स प्लस वन और यहाँ है दो, तो ये दो घटा दे रहे हैं, बराबर पाँच का घात तीन। आ, तो ये हो जाएगा पाँच का घात दो एक्स और ये माइनस वन हो जाएगा, plus one minus two minus one equal to five का घात तीन। हम यहाँ देख रहे हैं कि आधार एक है और यहाँ बराबर का भी चिन्ह है, तो ये जो घात है और ये घात दोनों बराबर होना चाहिए। तो आ, ये इम्प्लाइज करता है two x minus one equal to three या two x equal to three plus one equal to four. तो x बराबर कितना हो जाएगा, चार बटा दो यानी दो। तो हमारा आंसर ही है ऑप्शन नंबर टू। प्रश्न संख्या seventy three, zero point zero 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 three six seven into ten to the power four अपने स्वाभाविक रूप में है। जब इस तरह का रहता है तो हम क्या करते हैं, दस का घात यहाँ पर चार है तो दशमलव को दाहिनी ओर चार अंक ले जाते हैं। तो यहाँ से हम गिनेंगे तो एक दो तीन चार, तो ये जो दशमलव है ये कहाँ आ जाएगा, ये तीन और छः के बीच में। तो ये हो जाएगा हमारा तीन दशमलव छः सात और ये ऑप्शन नंबर वन है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर, कौन सी न्यूनतम संख्या द्वारा एक हजार पाँच सौ छत्तीस को विभाजित किया जा सकता है ताकि एक पूर्ण घन संख्या पाई जाती है? इसके लिए हम एक हजार पाँच सौ छत्तीस का अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे। तो आइए निकाल के देखते हैं। आ, ये हो गया एक हज़ार पाँच सौ छत्तीस और इसको हम सबसे पहले भाग करेंगे दो से। दो सते चौदह, एक बज गया, तेरह, दो छक बारह, एक बज गया सोलह, दो अठे सोलह, फिर दो से दो तिहाई छः, एक बचा सोलह, दो अठे सोलह, दो चौके आठ।
फिर दो से दो एका दो और ये अट्ठारह हुआ, दो नंबर अट्ठारह और दो दूनी चार। फिर दो से जाएगा तो दो नंबर अट्ठारह, एक बचा बारह, दो छक बारह। फिर दो से होगा तो अड़तालीस और फिर दो से होगा चौबीस, फिर दो से होगा बारह, फिर दो से होगा छः और फिर दो से करेंगे तो तीन। तो इसका अर्थ ये हो गया कि पंद्रह सौ छत्तीस बराबर दो गुना दो गुना दो गुना दो गुना दो गुना दो गुना दो, देखिए कितनी बार आया, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ और नौ बार, दो नौ बार है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, यहाँ भी देख लीजिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और ये गुना तीन। तो ये हम तीन तीन का समूह अगर बनाते हैं तो एक हो गया ये समूह और ये एक त्रिक हो गया और ये एक त्रिक हो गया, अकेला बच गया तीन। अगर भाग देकर हम इस तीन को हटा दें तो ये पूर्ण घन बन जाएगा। अर्थात किसे हमें हटाना होगा, किससे विभाजित करना होगा, तीन से। तो ये हमारा ऑप्शन नंबर फाइव है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव, यदि x two seven x two seven y जैसा चार अंक की संख्या नौ से ठीक ठीक विभाजित होती है तब x plus Y का न्यूनतम मान है। तो ये कह रहा है कि ये जो संख्या दी हुई है ये नौ से विभाजित होती है, तो x और y दोनों जोड़ के कितना आना चाहिए। तो हम लोग जानते हैं कि कोई भी संख्या यदि नौ से विभाजित होती है तो निश्चित रूप से उसके अंकों का योग भी नौ से विभाजित होगा। या इसे हम इस तरह से भी कह सकते हैं, यदि किसी संख्या के अंकों का योग नौ से विभाजित होता है तो वह संख्या भी नौ से विभाजित होगी। तो अब हम इसके अंकों का योग देखेंगे तो दो तो हमारे पास है, टू और सेवन, तो टू और सेवन जब जोड़ते हैं तो नौ आ गया, ये तो हो गया। तो अब बच गया कौन सा, एक्स प्लस वाई, तो ये भी तो नौ आना चाहिए तभी तो होगा, क्योंकि ये दोनों जोड़ेंगे फिर ऐसे जोड़ेंगे अगर x plus two plus seven plus y, तो ये तो नौ है, तो ये और ये भी नौ हो जाएगा, तो ये हो जाएगा अट्ठारह। तो आ, ये संख्या नौ से विभाजित होगी। तो हमारा क्या आ रहा है, x plus Y नौ।
क्योंकि इससे अगर हम शून्य करते हैं, देखिए एक बात और कह रहे हैं कि अगर हम ये शून्य लिखेंगे, आ, कुछ लोग कह सकते हैं कि अगर हम ये x plus y equal to अगर हम यहाँ पर शून्य बैठा दें, x plus y equal to शून्य बैठा दें, ये और ये शून्य बैठा दें, तो ये तो नौ हो ही जाएगा, नौ से विभाजित हो जाएगा। लेकिन वैसी परिस्थिति में ये चार अंक की संख्या नहीं रहेगी, ये फिर ऐसा हो जाएगा, ये तीन अंक की संख्या हो जाएगी, इसलिए शून्य नहीं हो सकता है। और अगर तीन बैठाएंगे तो नौ तीन बारह हो जाएगा, छः बैठाएंगे तो नौ और छः पंद्रह हो जाएगा। तो हमारा आ, सही उत्तर है ये पांचवा ऑप्शन नौ। क्वेश्चन नंबर 76, यदि x is equal to ten तो four x square plus twenty x plus twenty five का मान है। तो इसे हम दो तरह से बना सकते हैं, या तो सीधे हम यहाँ पर x का, का जो मान है दस वो बैठा दें और मान निकाल लें, ये भी हो सकता है। लेकिन इससे ज़्यादा सुविधाजनक होगा कि इसे हम जो सर्वसमिका का रूप है उसमें हम बदल दें। तो इसे ये इसे हम ऐसा लिख सकते हैं, आ, ये टू एक्स का होल स्क्वायर हो गया प्लस यहाँ पर अभी हम छोड़ दिए हैं और इसे पाँच स्क्वायर। तो देखने से क्या लग रहा है कि a plus B का होल स्क्वायर जैसा है। देखते हैं, चेक करते हैं, टू इंटू टू एक्स यानी टू ए इंटू ये b की जगह पाँच। तो ये देखिए a plus b whole square की तरह आ गया, उसी सर्वसमिका के जैसा है। तो यहाँ a की जगह टू एक्स है और b की जगह फाइव, तो a plus B का होल स्क्वायर ये आ गया टू एक्स प्लस फाइव का होल स्क्वायर। अब यहाँ पर मान बैठा देते हैं, आ, तो ये हो गया हमारा पच्चीस का स्क्वायर यानी छः सौ पच्चीस। तो ये तीसरा नंबर ऑप्शन सही है। अब यहाँ प्रश्न संख्या सतहत्तर, आ, ये गुणनखंड से है, तो आइए इसे हल करते हैं। Twenty five a square minus four b square plus twenty eight b c minus forty nine c square. इसे हम लिख सकते हैं फाइव ए का होल स्क्वायर माइनस, और इसे फिर ब्रैकेट में डाल दे रहे हैं, four b square minus twenty eight b c plus forty nine c square. चूँकि पहले ब्रैकेट से पहले माइनस है इसलिए इधर का सब दोनों चिन्ह बदल गया, ये प्लस माइनस हो गया, माइनस प्लस हो गया। Five a square Five A whole square minus four B square को हम टू बी का होल स्क्वायर लिख सकते हैं, माइनस ये इधर छोड़ दे रहे हैं अभी, फोर्टी नाइन सी स्क्वायर को हम लिख सकते हैं सेवन सी का होल स्क्वायर। अब यहाँ पर ट्वेंटी एट बी को हम सेट कर रहे हैं, तो ये दो गुना ये दो बी इंटू सेवन सी, देखिए इसको गुना करेंगे तो फिर ट्वेंटी एट बी आ जाएगा, लेकिन ये क्या है, ए माइनस बी का होल स्क्वायर जैसा आ गया। तो यहाँ पर हो गया five A square minus two B minus seven C, A minus B whole square जैसा है स्क्वायर। तो ये A square minus B square के फॉर्म में आ गया इस तरह से, A square minus B square. तो ये होता है A plus B into A minus B, और ए की जगह है हमारा फाइव ए और बी की जगह है seven B minus sorry two B minus seven C. तो आइए उसमें सेट करते हैं। तो ये five A plus two B minus seven C, ये ए प्लस बी जैसा हो गया, और आ, दूसरा हो गया five A minus two B minus seven C equal to five A plus two B minus seven C, और इधर हो गया five A minus two B plus seven C. क्योंकि पहले माइनस है इसलिए यहाँ ये माइनस बदल गया प्लस में। तो कौन सा है ये हम स्पष्ट देख रहे हैं, ऑप्शन नंबर वन है। प्रश्न संख्या 78, ए और बी की उम्र पाँच अनुपात सात के अनुपात में है। आज से चार साल बाद उनकी उम्र का अनुपात तीन अनुपात चार होगा। बी की वर्तमान उम्र है और चार ऑप्शन दिया गया है, बीस वर्ष, अट्ठाईस वर्ष, पंद्रह वर्ष और इक्कीस वर्ष। आ, तो आइए इसे हल करते हैं और देखते हैं इस तरह के प्रश्नों को कैसे हल करते हैं। तो मान लिया कि ए की वर्तमान उम्र पाँच अनुपात सात है, तो ये पाँच एक्स हम लिखेंगे। ठीक इसी तरह से बी की वर्तमान उम्र इसे सात एक्स। अब चार साल के बाद, चार साल बाद ए की उम्र, ए की उम्र। तो निश्चित रूप से अभी इसकी उम्र एक्स, फाइव एक्स है, तो चार साल बाद और चार ज़्यादा जोड़ देंगे इसमें। और बी में भी ऐसा होगा, बी की उम्र ये हो जाएगी सेवन एक्स प्लस फोर। लेकिन प्रश्न से चार साल बाद इनका अनुपात क्या बताया जा रहा है, फाइव एक्स प्लस फोर बटा सेवन एक्स प्लस फोर। इनका अनुपात क्या बताया जा रहा है, देखिए तीन अनुपात चार। तो इसे हम ऐसा लिखते हैं इक्वल टू तीन बटा चार। तो अब ये तिरछा गुना करते हैं, तो चार से गुना करेंगे इसे ऐसे फाइव एक्स प्लस फोर और तीन से करेंगे सेवन एक्स प्लस फोर। तो ये हो गया बीस एक्स प्लस सोलह बराबर इक्कीस एक्स और प्लस बारह, या बीस एक्स माइनस इक्कीस एक्स इक्वल टू बारह माइनस सोलह। तो यहाँ पर हो गया एक्स सॉरी माइनस एक्स बराबर माइनस चार, अर्थात x बराबर, दोनों ओर हम माइनस कैंसिल कर देते हैं, x बराबर चार। तो हमें b की उम्र चाहिए थी, वर्तमान उम्र, इसलिए b की वर्तमान उम्र ये थी सेवन एक्स, तो seven into four equal to twenty eight years या वर्ष। तो कौन सा ऑप्शन हमारा सही है? दो नंबर, अट्ठाईस वर्ष। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन, किसी मशीन का मूल्य हर साल बीस प्रतिशत से ह्रास होता है। यदि उस मशीन का वर्तमान मूल्य आ, एक लाख, ये, ये कितना है देखिए तो एक इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, एक लाख साठ हजार रुपया है, तब पिछले साल उसका मूल्य कितना था? तो आइए इसे हल करते हैं। मान लिया कि पिछले साल आ, मशीन का मूल्य एक सौ रुपया। तो प्रतिवर्ष ह्रास कितना होता है? प्रतिवर्ष जो ह्रास है वो है बीस प्रतिशत, यानी सौ में बीस रुपया। तो इस वर्ष, वर्तमान वर्ष या वर्तमान मूल्य, किसका मूल्य? मशीन का। तो वर्तमान मूल्य क्या हो जाएगा इस हिसाब से? एक सौ घटाओ बीस यानी अस्सी रुपया। गौर कीजिए कि ये अगर सौ रुपया होता पिछले साल तो अभी उसका मूल्य होता अस्सी रुपया। इस जानकारी से हम अब इसका आंसर निकालेंगे, वास्तविक जो वर्तमान मूल्य है, आ, वास्तविक जो पिछले साल मूल्य था, सॉरी। इसलिए पिछले साल का मशीन का मूल्य बराबर एक सौ बटा अस्सी गुना, देखिए जिसे निकालना होता है उसको हम बाद में लिखते हैं एक एक नियम में, तो वो ऊपर में रहता है यानी अंश में रहता है। तो हमें पिछले साल का मूल्य निकालना था तो पिछले साल का हमने माना था सौ, इसे हमने इसे ऊपर रखा है, अंश में रखा है, और जो वर्तमान जो हमने सौ के हिसाब से निकाला था उसे नीचे रखा है। तो आइए अब इसे हम हल करते हैं, काटते हैं। देखिए ये शून्य शून्य कट गया और आठ से हम देते हैं इसमें भाग, तो आठ दूना सोलह और ये तीन जीरो, एक दो तीन, तो ये हो गया दो पर पाँच शून्य, एक दो तीन चार पाँच, ये रुपये, यानी इकाई दहाई सैकड़ा हजार, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, दो लाख रुपये। तो ये हमारा चौथा नंबर ऑप्शन सही है। अब प्रश्न संख्या अस्सी, किसी वस्तु का विक्रय मूल्य उसके क्रय मूल्य का छह बटे पाँच है, लाभ प्रतिशत क्या है? बीस प्रतिशत, पच्चीस प्रतिशत, तीस प्रतिशत या चालीस प्रतिशत। तो इसे भी हम सौ रुपया क्रय मूल्य मानकर हल करते हैं। तो मान लिया कि क्रय मूल्य, वस्तु का क्रय मूल्य बराबर एक सौ रुपया, तो विक्रय मूल्य कितना होगा? एक सौ का छह बटे पाँच।
यह लिखा हुआ है ना कि विक्रय मूल्य उसके क्रय मूल्य का छः बटे पाँच है, तो क्रय मूल्य था हमारा सौ रुपया माने थे, तो विक्रय मूल्य हो जाएगा सौ का छः बटे पाँच। तो आइए इसे हल करते हैं। सौ का मतलब गुना छः बटे पाँच, तो पाँच से देंगे ये, तो ये बीस बार में, तो हो गया एक सौ बीस। तो लाभ कितना हो जा रहा है, एक सौ बीस विक्रय मूल्य घटाओ क्रय मूल्य एक सौ, यानी कितना हो गया बीस रुपया। लेकिन चूंकि सौ रुपया पर हम इसको कैलकुलेट कर रहे हैं तो यही तो प्रतिशत भी हो गया, तो लाभ प्रतिशत हो गया बीस प्रतिशत। तो ये ऑप्शन नंबर वन हमारा सही है। आ, आशा है कि हमने जो प्रश्नों को हल किया और जिस तरह से समझाया आपको समझ में आ गया होगा। यहाँ एक बात गौर करने की है कि अगर ये स्कॉलरशिप में आता है तो आपको इतना लिखना नहीं है, शॉर्ट में जाना है। हमने इसे इसलिए सम, लिखा है, सारा डिटेल में बनाया है ताकि आपको अच्छी तरह से समझ में आए। अगर क्लास एट बोर्ड में या विद्यालय की परीक्षा में अगर ये प्रश्न आते हैं और वो दीर्घ उत्तरीय में आते हैं तो आपको इसी तरह से लिखकर बनाना पड़ेगा। धन्यवाद।